सभी को नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel J J classes Mewar में। आज हम हल कर रहे हैं प्रखर प्रयास कार्यपुस्तिका गणित कक्षा चार और पाँच के अंतर्गत कार्यपत्रक सत्रह, जो कि पेज नंबर अठहत्तर पर है। आइए हम शुरू करें। इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो लाल बटन दबाएँ और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले सभी हल आपको मिलते रहें। कार्यपत्रक सत्रह, दक्षता, जोड़ और घटाव से संबंधित इबारती प्रश्नों को हल कर सकें। पहला, हल कीजिए कि एक गुब्बारा पाँच रुपये का है तो चार गुब्बारे कितने के होंगे? तो पाँच को हम चार बार जोड़ भी सकते हैं, बीस रुपया, और पाँच को चार से गुणा किया तो भी बीस रुपये उत्तर सही आ जाएगा। इसी प्रकार प्रश्न नंबर छः देखते हैं। एक फूल की पाँच पंखुड़ियाँ हैं, ऐसे तीन फूलों की कितनी पंखुड़ियाँ होगी? तो हमें एक फूल के पाँच पंखुड़ियाँ हैं, ऐसे ही तीन फूलों के, तो इसके लिए हमें इसको इसको हम पाँच को तीन बार जोड़ लेंगे तो यहाँ आ जाएंगी तीन फूलों के पंद्रह पंखुड़ियाँ आ जाएगी, और पाँच को तीन से गुणा किया तो भी पंद्रह पंखुड़ियाँ आ जाएगी। प्रश्न नंबर ग है, एक कुर्सी के चार पाए हैं, ऐसे ही छः कुर्सियों के कितने पाए होंगे? तो चार प्लस चार को हम छः बार जोड़ लेंगे, चौबीस, चौबीस पाए, और छः को चार से गुणा किया तो भी चौबीस आ जाएंगे, चौबीस पाए। प्रश्न नंबर ग देखें, एक माला में दस फूल लगाए गए हैं, ऐसे ही तीन मालाओं में कितने फूल होंगे? तो दस को तीन बार लिख के जोड़ लेंगे, तीस फूल, और दस को तीन से गुणा किया तो भी तीस, दस या तीस, तीस फूल हो जाएंगे। प्रश्न नंबर अणे देखें, एक टोकरी में दस आम रखे जा सकते हैं, ऐसी ही चार टोकरियों में कितने आम रखे जा सकते हैं? तो दस को चार बार लिख के जोड़ लेना है, चालीस आम, और दस को चार से गुणा किया तो भी चालीस आ जाएंगे, चालीस आम। अभी आपकी स्क्रीन पर एक प्लेलिस्ट का चित्र दिख रहा है, उस पर उंगली लगाएं, प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। वहाँ से भी आप सभी कार्यपत्रक के हल एक साथ कर सकते हैं। धन्यवाद।